नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, अभी एक खबर आ रही है चाइना से उसकी इकॉनमी को लेकर के। दरअसल खबर यह है कि चाइना की जो ग्रोथ रेट है वो अभी 5.2 परसेंट दर्ज करी गई है। वो भी एक्सपर्ट मान रहे हैं कि ये एक बढ़ा चढ़ा कर के पेश करी गई है ग्रोथ रेट, इतनी चाइना की नहीं है। दरअसल दोस्तों, इस वक्त चाइना की जो रियल इस्टेट की मार्केट है वो पूरी तरह से तबाह हो चुकी है। उसकी जो सबसे बड़ी कंपनी हुआ करती थी एवरग्रांड, वो दिवालिया हो चुकी है, लोगों का पैसा डूब चुका है। आइए समझते हैं कि इसके और क्या-क्या इम्पैक्ट चाइना के ऊपर पड़ चुके हैं जो दूसरे देशों पर भी पड़ रहे हैं। आइए समझते हैं विस्तार से। दरअसल दोस्तों, अभी जो ग्रोथ रेट दर्ज करी गई है चाइना की, ये कोविड के अगर तीन सालों को छोड़ दिया जाए तो चाइना ने उससे पहले हमेशा डबल डिजिट में अपनी ग्रोथ रेट दर्ज कराई है, यानी कि 10% या इससे ऊपर की। और अभी हम देख रहे हैं तो 5.2% दर्ज कराई है, जो कि इनकी लोएस्ट है। बहुत ही मतलब इनके जो इन्होंने अपना बेंचमार्क सेट किया था उससे बहुत नीचे है। दोस्तों, ये समझ लीजिए कि हांगकांग का जो स्टॉक मार्केट है ये फरवरी 2021 में अपने टॉप लेवल पे हुआ करता था। उस वक्त इसकी वैल्यूएशन साढ़े सात लाख करोड़ डॉलर हुआ करती थी, जो अब लगभग आधी हो चुकी है। ये मान लीजिए कि 52% के आसपास है। कितनी वैल्यू है? 3.59 लाख करोड़, यानी कि तीन लाख साठ हजार लाख करोड़ डॉलर की इनकी वैल्यूएशन बची हुई है। तो समझ लीजिए लगभग आधी वो हो चुकी है। तो अब इससे आप ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि इनके यहाँ जो इन्वेस्टर थे वो अब आ नहीं रहे। जो विदेशी लोग हुआ करते थे, चाइना में इन्वेस्ट करते थे, वो इनको अब नहीं देख रहे। उन्होंने कम्प्लीटली इनको इग्नोर कर दिया है इनकी मार्केट को देखते हुए, क्योंकि अब इनकी अंदर पोटेंशियल बचा नहीं ग्रोथ का। अब जो इन्वेस्टर है वो वियतनाम की तरफ इन्वेस्टमेंट के लिए देख रहे हैं या तो भारत के लिए, क्योंकि भारत में बहुत अच्छी इस वक्त ग्रोथ चल रही है। अब समझ लीजिए कि चाइना की हालत इतनी ख़राब है क्योंकि चाइना की जो इकॉनमी बेस्ड थी वो तीन चीज़ों पे, एक वहाँ पे क्या इन्वेस्टमेंट है, दूसरी उनके एक्सपोर्ट, तीसरी चीज़ है वहाँ की होम कंजम्पशन, मतलब जो घरेलू खपत होती थी। अब ये समझ लीजिए कि चाइना की जो भी ग्रोथ है वो उनकी फोर्ट, उसका 45% उनके जो इन्वेस्टमेंट होती थी वहाँ से वो कम तय कर लेते थे। और जो उनके एक्सपोर्ट हुआ करते थे वो भी समझ लीजिए इतने नीचे हो गए हैं कि चाइना के जो एक्सपोर्ट यूरोप में और जो अमेरिका में हुआ करते थे वो भी 20% नीचे गिर चुके हैं। तो इसलिए वहाँ भी उनकी जो एक ग्रोथ को कैरी करने की जो ताकत हुआ करती थी वो कम हुई है। इसके अलावा एक और बड़ी दिक्कत है, चाइना के लोग पहले पैसे लगा रहे थे रियल इस्टेट सेक्टर में, जो कि पूरी तरह से फ्लॉप हो गया है। तो लोग अब होम कंजम्पशन की तरफ़ भी ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। लोग अपना पैसा रियल इस्टेट से निकाल करके बैंकों में डाल रहे हैं, वो एक सुरक्षित चाहते हैं अपना पैसा, वो अब किसी भी तरह के लालच में नहीं फंसना चाहते हैं। तो इसकी वजह से उनका जो होम कंजम्पशन था वो भी नीचे हो गया है। यही यही कारण है कि चाइना की जो ग्रोथ है वो सिंगल डिजिट में आ गई है, इवन कि वो 5.2 परसेंट पर आ गई है। अब एक चीज़ ये देखा जा रहा था कि लोग मान रहे थे कि चाइना अभी दूसरे नंबर की जो इकॉनमी है, बहुत ही जल्दी ये यूएसए को भी पीछे छोड़कर नंबर एक की स्पॉट हासिल कर लेगा इकॉनमी के इकॉनमी के रूप में। लेकिन दोस्तों अब तो जिस हिसाब से इनको करेक्शन हो रही है इनकी मार्केट में, एक्सपर्ट्स का मानना है कि इसको संभालने में चाइना को 10 साल लग सकते हैं। तो अब अंदाज़ा लगा लीजिए कि अब ये यूएसए को तो फ़िलहाल छोड़ने वाले नहीं हैं, ये पीछे रह गए। अब इनको अब आगे जाने में बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि इन्होंने राजनीति को देखते हुए बिजनेस पॉलिसीज़ बनाई हैं, बिजनेस पोटेंशियल को देखते हुए पॉलिसीज़ नहीं बनाई। तो इन्होंने जो वो चेंजेस करे हैं ना बिजनेस को, राजनीति को देखते हुए, उससे चाइना को बहुत ज़्यादा हार्ड हो रहा है। पड़ोसियों से इन्होंने अपने अच्छे रिलेशन नहीं रखे, जैसे कि इंडिया एक जाइंट है, एक बहुत बड़ी मार्केट है, इससे भी इनको काफ़ी नुकसान हुआ है। अमेरिका से भी रिश्ते इनके अच्छे नहीं हैं, उसकी वजह से भी इनके इनको काफ़ी लॉस हुआ है। साथ ही साथ अगर देखें तो ताइवान, फिलीपींस, वियतनाम, इनके साथ भी चाइना के अच्छे रिलेशन नहीं है, इसलिए ये उतना ग्रो नहीं कर पाए जितना इनको ग्रो करना चाहिए। इनके अंदर भी इन ह्यूज मार्केट रखते हैं चाइना वाले भी, इनकी भी पॉपुलेशन बहुत है, लेकिन अब ये पीछे आ रहा है। अब ये समझ लीजिए कि चाइना में जो बेरोजगारी का रेट है इस वक्त बहुत हाई लेवल पे है। इनके जो पढ़े लिखे युवा हैं उनकी बेरोजगारी का दर ट्वेंटी परसेंट है इस वक्त। ट्वेंटी परसेंट सोचिए कितना ज़्यादा है, मतलब कि हर पांचवा व्यक्ति लगभग लगभग पढ़ा लिखा व्यक्ति बेरोजगार हो चुका है इस वक्त। तो कितनी हालत ख़राब है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। दोस्तों इसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं इंडिया पर भी पड़ेगा, अभी नहीं लेकिन कुछ टाइम बाद पड़ेगा, क्योंकि चाइना एक मैन्युफैक्चरिंग हब भी है, ये सप्लाई करता है पूरे वर्ल्ड को, कम कर रहा है लेकिन कर रहा है, तो उसका कहीं ना कहीं इम्पैक्ट तो इंडिया पर भी आएगा। लेकिन देखते हैं आगे क्या होता है, कोई इससे जुड़ी हुई कोई और डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you.
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।